कुछ ऐसे पल जो कैमरे में रिकॉर्ड ना होते तो कोई विश्वास ना करता दोस्तों हम जानते हैं कि एक छोटी सी गलती का भी कभी कबार बहुत बड़ा हरजाना भरना पड़ सकता है आप ये वीडियो देखकर इस बात को आसानी से समझ जाएंगे दरसल वीडियो में दिखाई दे रही ये गाड़ी बीयर बॉटल से भरी हुई है जब ये दोनों शक्स गाड़ी में भरे बीयर बॉक्सेस को उतारने की कोशिश करते हैं तो उसी वक्त उनसे थोड़ी सी चूक हो जाती है दोनों मिलकर बियर बॉक्सेस को किनारे तक तो ले जाते हैं लेकिन हलकी से चूक हो जाने के कारण सभी बियर की बॉटल्स जमीन पर गिर जाती है और एक छोटी सिला परवाही के बदले में बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है सिक्योटी कैमरा में एक बहुत ही शर्मनाक पल उस वक्त कैद हो गया जब एक पीजा डिलिवरी बॉई एक जगह डिलिवरी के लिए आया पीजा डिलिवरी बॉई ने जब घर पर आकर दर्वाजे पर लगी बैल बटन को प्रेस किया तब ये महिला जो घर में टॉवेल लपेटे हुई थी दर्वाजा खोल कर पीजा ले रही होती है लेकिन उसी वक्त महिला का टॉवेल नीचे गिर जाता है और ये पल महिला के लिए शायद बेहद ही शर्मनाक और अनकमफ़टेबल रही होंगी लेकिन ये सारा वाकिया वहां लगे कैमरे में रिकाउड हो गया जिन लोगों को फिजिक्स की बिलकुल भी नॉलेज नहीं होती उनके साथ ऐसा ही होता है ये जनाब हैन कार्ट को धक्का मारते हुई ले जा रही थे लेकिन इतना भी दिमाग नहीं लगा सकी कि आगे का फर्ष समतल नहीं है तो किसी की मदद ले ले कार्ट में वजन होने के कारण जनाब हवा में उड़ते हुए दूर जागे रे और कार्ट भी धराशा ही हो गया इससे भारी भरकम नुकसान हुआ वो तो अलग लेकिन साथ में जनाब की हड़ियों में भी खुब फ्रेक्चर आगे होंगे जापार में रिकॉर्ड किये गए इस वीडियो में दिखाई दे रहा है कि जब शेर को कुछ देर देखने के बाद जैसे ही ये बच्चा मुडता है तो ये को सेल शेर इस मासूम बच्चे पर जान लिवा हमला कर देता है लेकिन शुक्र है कि पार्टिशन के लिए वहाँ पर एक काच की दिवार बनी हुई थी वरना इस मासूम बच्चे को तो ये शेर अपना निवाला ही बना लेता लेकिन जब यहां के एक रिपोर्टर से बात की गई तो पता चला कि स्चिडिया घर के शेर अक्सर मन बहलाने के लिए बच्चों के साथ में ऐसी हरकते करते रहते है बीच सडक पर हो रही दो रेंडियर के बीच भयानक खमासान को देखने के बाद एक ड्राइवर ने अपने गाड़ी वहीं पर रोग दी और इतमिनान से इस लड़ाई को अपने कैमरे में कैद करने लग गया क्योंकि सडक पर तो रेंडियर ने कबजा कर रखा था देखते ही देखते लड़ाई बहुत ज्यादा बढ़ गई और आखिरकार काफी देर के बाद लड़ाई का कोई परिणाम निकला जिसमें एक रेंडियर ने हार स्विकार कर ली उसके बाद दोनों ही रेंडियर पासे के जंगल में वापस चले गए विज्यान के आधुनिक युग में जहां हर छोटे से छोटा काम करने के लिए भी आजकल मशीनी प्रशलित है वह इस वीडियो में शक्स केवल हथोड़े और छीनियों से ही इस विशाल पत्थर को तोड़ने का प्रियास करते हुए दिखाई दे रहा है लेकिन देखते ही देखते थोड़ी ही देर में इसने आश्चरेजनेक रूप से पत्थर को दो बिल्कुल सपाट भागों में तोड़ दिया वागई ये तो सच मुझ कमाल हो गया हालांकि इस वीडियो को देखकर ये समझ में आ रहा है क्योंकि इस वीडियो में चूहे और बिल्ली ने मिलकर सद्यों से चला आ रहा इतिहासी बदल के रख दिया जब इस काली बिल्ली को ये चूहा रोड पर नजर आता है तो ये इसका शिकार करने के लिए जटपट इसके पास पहुँच जाती है मगर वहाँ जाते ही अचानक पूरा माजरा ही बदल गया क्योंकि चूहे ने बिल्ली से डरने की बजाए उल्टा बिल्ली को ही डराना शुरू कर दिया कमाल की बात ये भी थी कि बिल्ली भी चूहे से डरने लग जाती है जबकि ये कोई बिल्ली का बच्चा नहीं था बलकि पूर्ण विकसित बिल्ली थी जो चूहे से तो दस गुना ज्यादा बड़ी थी खेर जो भी कुछ हुआ लेकिन इस वीडियो को देखने पर हर कोई आश्चिर चिकित होने के साथ अपनी हसी भी नहीं रोक पाया कहते हैं कि टैलेंट छुपाए नहीं छुपता ये कही ना कही किसी भी रूप में बाहर आ ही जाता है एक रोड क्रॉसिंग पर भी ऐसा ही नजारा देखने को मिला जब ये लड़की चौराहे पर खड़ी हुई थी तो वहाँ पर इसने अपने टैलेंट का एक छोटा सा नमूना पेश किया लड़की वहाँ पर खड़ी होकर धीरे धीरे डांस के बहतरीन मूव्स करने लगी डांस मूव्स को देखकर लग रहा था कि कोई ये प्रोफेशनल डांसर है हाला कि लड़की शायद ये सोचकर ही डांस मूव्स कर रही थी कि इसके उपर किसी की भी नजर नहीं पड़ी है लेकिन गाड़ी में बैठे भाई साब ने तो ये पूरा नजारा अपने कैमरे में गैद करके सारी दुनिया को दिखाने की ही ठान ली जिसको देखकर लोगों की अलग-अलग मजा के अपरतिक्रियाएं देखने को मिली तो दोस्तों अब आप हमें कमेंट में बताईए कि इन सब में से आपको कौन सी घटना सबसे ज़्यादा हैरान करने वाले लगी धन्यवाद